Hey everyone and welcome back to my channel. आज की एपिसोड में हमने flyer design सीखना है और flyer कितने किस्म के होते हैं थोड़ा सा मैं आपको वो बताऊंगा। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब करें। मैंने सुना है कि ऐसे कहने से लोग सब्सक्राइब करना शुरू कर देते हैं। तो आगे बढ़ते हैं जी। flyer बेसिकली तब हम डिज़ाइन करते हैं जब हमने अपनी किसी सर्विस को या कोई इवेंट हो या कोई ऐसी बात हो जो हम अपने कस्टमर्स तक कम्युनिकेट करना चाहते हैं, ठीक है, उसको इन प्रिंट फॉर्म, ठीक है, एक प्रिंट फॉर्म के ज़रिए हम उन तक पहुंचाना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल एक कंपनी है, शूज़ बनाती है, नया शूज़ लॉन्च की है, तो वो क्या करते हैं, एक पैम्फलेट या एक flyer बना के उसके ऊपर उस जूते की इंफॉर्मेशन देंगे, प्राइस भी दे सकते हैं, डिस्काउंट वगैरह भी बता सकते हैं। तो वो हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे डिफरेंट इलाकों में, डिफरेंट सिटीज़ में, डिफरेंट मोहल्लों में, और वो एक आप कह सकते हैं वो जो प्रिंट, जो वो पेपर का पीस होगा जिसके ऊपर ये सारी इन्फॉर्मेशन होगी, हम उसे flyer कह सकते हैं। अब flyer जो है वो एक कंपनी के बारे में भी हो सकता है, किसी डील के बारे में भी हो सकता है। फॉर एग्जांपल एक रियल एस्टेट है, आ, बंदा है, एजेंट है, वो अपना घर बेच रहा है या किसी घर की डील करवा रहा है, तो वो बता सकता है कि जी ये वाला जो घर है हमने कोई 25 लाख रुपए में बेचना है, तो जिसने परचेज़ करना है वो इस कॉन्टैक्ट पे राब्ता करे, ठीक है, इस नंबर पे राब्ता करे। दूसरा एक कोई ईद आ रही है या कोई पार्टी है न्यू ईयर की, या कोई आ, क्या कहते हैं इंडिपेंडेंस डे का कोई flyer बनाना है या आपको इवेंट आ रहा है उसके बारे में लोगों को बताना है, तो हम flyer design कर सकते हैं। तो different based on events, situations, और इसके अलावा बिज़नेस की डील्स, सर्विसेज और पूरा बिजनेस भी हम एडवर्टाइज़ कर सकते हैं इस flyer के थ्रू। तो आज हमने जो काम करना है वो एक बिज़नेस flyer बनाना है, ठीक है, Corporate flyer कहते हैं, क्रिएटिव flyer भी कह सकते हैं, और एक कंपनी के बारे में बनाना है जो मार्केटिंग करती है, ठीक है। और याद रखिएगा कि ये जो तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, ये इसके थ्रू हम ग्राफिक रिवर के लिए भी flyer इसी तरह ही डिज़ाइन करते हैं, और किसी कस्टमर के लिए करना हो तो Photoshop में वो भी यही तरीका है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि हमने पेज का साइज़ कैसे लेना है, bleed कैसे करना है, यानी bleed कैसे लगाना है उसको, फिर हम flyer डिज़ाइनिंग स्टार्ट करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बताता हूँ कि जब flyer design करते हैं तो वो मोस्टली प्रिंट के लिए हम करते हैं, तो प्रिंट के लिए हमेशा हम कलर जो लेते हैं वो सी एम वाई के लेते हैं। तो आपने सिंपली क्रिएट न्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पर अब प्रिंट के ऊपर चले जाएँ डायरेक्ट, ठीक है, और आप ए फोर मोस्टली जो चलते हैं flyer के साइज़ वो ए फोर होते हैं, जिसकी विड्थ होती है two ten by two ninety seven millimetres में। तो हम इनको इंचज़ में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपने इंचज़ पे सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है, यहाँ पर इंचज़ पे। इसके अलावा अगर आपने ओरिएंटेशन चेंज करनी है, फॉर एग्जांपल पोर्ट्रेट में बनाना है तो यहाँ से क्लिक करेंगे, और अगर लैंडस्केप करना है तो यहाँ पर। तो मोस्टली हम पोर्ट्रेट के ऊपर वर्क कर रहे होते हैं, लेकिन डिपेंड करता है कस्टमर क्या मांग रहा है, ठीक है। तो अगर तो flyer की जो कैटेगरी है वो आती है बाई फोल्ड में या ट्राई फोल्ड में, तो हम मोस्टली डिज़ाइन जो करते हैं वो लैंडस्केप में कर देते हैं और उन तीन या दो हिस्सों में तकसीम कर देते हैं अपने पेज को। लेकिन फ़िलहाल हम ओरिएंटेशन जो है वो यहाँ पर पोर्ट्रेट ले रहे हैं, ठीक है। और रेजोल्यूशन लेंगे 300, कलर मोड हम सी एम वाई के सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। 300 रेजोल्यूशन इसलिए लेते हैं ताकि हाई क्वालिटी वर्क हो सके और प्रिंटिंग के लिए ईजीली हम इसको दे सकें और प्रिंटर को भी कोई प्रॉब्लम ना हो फाइल के अंदर, यानी कि हाई रेजोल्यूशन फाइल हम इसमें लेते हैं, 300 रेजोल्यूशन मस्ट है, ठीक है। अच्छा जी, आ, उससे पहले मैं लैंडस्केप कर लेते हैं, बाद में हम इसको चेंज कर लेते हैं। लैंडस्केप में क्यों कर रहा हूँ मैं आपको अभी एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ पे क्रिएट पे ऊपर क्लिक करेंगे, अब ये आपके सामने आ गया A four page in landscape mode और अभी इसके ऊपर हमने कोई bleed वगैरह नहीं लगाई, ठीक है। यहाँ पर मैं एक्सप्लेन करूँगा। सो मैंने ब्रश टूल लिया है और अगर आप flyer जो है ये सिंगल पेज flyer बना रहे हैं हम, ठीक है, जो फ्रंट साइड से प्रिंट होनी है, और सम टाइम होता है कि ये डबल साइडेड होते हैं, तो फ्रंट और बैक दोनों डिज़ाइन होते हैं और वो दोनों अलग अलग डिज़ाइन होंगे, ठीक है। सम टाइम होता है कि हमें बाई फोल्ड flyer का कहते हैं जी, हमने बाई फोल्ड बना, तो फिर हम क्या करते हैं लैंडस्केप पे लेके उसको हम आधा आधा डिज़ाइन करते हैं, ठीक है। तो ऐसे हम उसको, ये एक साइड होती है, ये दो साइड हो जाती है, इसके अलावा इसकी जो दो बैक साइड होंगी टोटल फोर साइड हो जाएंगी, या आप दो साइड्स भी करवा सकते हैं प्रिंट, लेकिन ये मोस्टली चार होती हैं। इसी तरह ट्राई फोल्ड का एक वर्ड आपको अक्सर मिलेगा, तो वो ट्राई फोल्ड क्या करेगा, हमने ए फोर का अगर साइज़ लिया है तो उसको हम तीन डिफरेंट इक्वल साइज़ में डिवाइड कर देंगे, ठीक है। ये हम जस्ट रफ लगा रहा हूँ, तो ये तीन इक्वल साइज़, अगर इक्वल तो नहीं है वैसे, लेकिन आपको जस्ट एक गाइड कर रहा हूँ कि ये तीन इक्वल फ्लैप्स में या तीन इक्वल कॉलम्स में हम इसको डिवाइड कर देंगे तो ये ट्राईफोल्ड बन जाएगा। इसकी टोटल छः साइड्स डिज़ाइन होती हैं, तीन एक तरफ और तीन एक तरफ, तो ये हमारा ट्राईफोल्ड बन जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आज जो है हम सिंगल साइड बना रहे हैं और वो पोर्ट्रेट स्टाइल में बना रहे हैं, तो आपने इमेज के मेन्यू में जाना है, यहाँ से इमेज को रोटेट कर लेना है क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज जब हम रोटेट करेंगे तो आपका जो आ, flyer है वो इस साइज़ में आ जाएगा। अब हमने इसका bleed लगाना है, तो आपने इमेज के मेन्यू में जाना है और कैनवस साइज़, कैनवस साइज़ यहाँ पर देख लें आप, इंचेस में सेलेक्ट कर लें, और यहाँ पर अगर 2020 वर्जन यूज़ कर रहे हैं तो आपने यहाँ पर, या आप कोई भी लेटेस्ट वर्जन यूज़ करें 17, 18, 19, 20, तो प्लस का आइकन ऐड करना है, प्लस सिंबल ऐड करें और तो यहाँ पर 0.125 आपने ऐड करना है और प्लस 0.125, यानी कि दोनों तरफ से प्लस का आइकन ऐड करके 0.125 और ये वैल्यूज़ आ जाएंगी। और आपने यहाँ पर कलर चेंज करना है लाजमी, ठीक है। कलर क्यों चेंज करना है, ताकि आपका जो bleed या एक्स्ट्रा कैनवस निकलेगा वो किसी और कलर का और हमें देखने में आसानी हो, ठीक है। हम ओके प्रेस करेंगे, यहाँ पर ओके प्रेस करते हैं तो यहाँ पर आपका ये bleed 0.125 जो है ईच साइड जो है लग चुका है, ठीक है। ईच साइड ये 0.25 है, तो दोनों साइड्स का हमने इकट्ठा लिया तो 0.125 हो गया। अच्छा, मज़ीद अगर आपने ब्लीड्स के बारे में समझना है तो ये डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मौजूद है, वहाँ पर देखें कि ब्लीड्स लगाते कैसे हैं और क्या चीज़ होती है ब्लीड, और ये ऊपर आइकन जो आ रहा है एक, वहाँ भी लिंक मौजूद है, तो आप वो लाजमी चेक करें ताकि आपको ब्लीड्स का अंदाज़ा हो जाए कि बेसिकली ये वर्क कैसे करती हैं, ठीक है। अब हमने क्या करना है, flyer design स्टार्ट करते हैं। और उससे पहले अगर आपने लगाना है तो वो आपको मैं बता दूं कि आपका ये जो है सेफ जोन है। अगर आपने वो वीडियो देख ली तो आपको क्लियर होगा कि ये वाली जो है आपका एक्चुअल साइज़ है यहाँ पर, और इससे आगे हम 0.125 अंदर की तरफ से भी एक बॉक्स ले लेते हैं या गाइड्स ले लेते हैं, तो वो वाला जो साइज़ होगा वो आपका होगा सेफ जोन। तो मोस्टली हम क्या करते हैं, कंटेंट अपना सेफ जोन के अंदर रखते हैं, तो वो मोस्टली यहाँ से लेकर, ठीक है, दोनों तरफ से देख लेते हैं, कुछ यहाँ तक जाएगा, ठीक है, यानी दोनों तरफ से 0.125 अंदर की तरफ से और बाहर की तरफ से। तो ये हमारा हो गया जहाँ से एक्चुअल में कट होना है flyer प्रिंट होते वक्त, और ये होगा सेफ जोन जहाँ पे हमने मोस्टली अपना डिज़ाइन जो है वो सेफ रखना होता है ताकि टेक्स्ट ना कटे या कोई ग्राफिक इंपॉर्टेंट है, ग्राफिक्स इंपॉर्टेंट है कोई, या कोई एलिमेंट इंपॉर्टेंट है तो वहाँ पर रख लें। खैर, अब यहाँ पर हमने सिंपली क्लिक और ड्रैग करना है और यहाँ पर एडजस्ट कर लेते हैं ऊपर से, और क्लिक और ड्रैग करके रूलर्स निकालने हैं आपने कंट्रोल आर प्रेस करके, ठीक है, कीबोर्ड से कंट्रोल आर प्रेस करेंगे और ये हमने जस्ट एक गाइड्स लगा रहे हैं ताकि हम नीचे जो भी बैकग्राउंड लगाएं हमारी गाइड्स रहें, ठीक है। गाइड से क्या होगा कि आपको लाइक गाइड होता रहेंगे ना आप। तो यहाँ पर आपने गाइड्स लगा ली। अब यहाँ पर सिंपली इसको थोड़ा ऊपर कर लेते हैं और क्लिक करें, सॉलिड कलर ऐड करते हैं, वाइट कलर, ओके प्रेस कर दिए, ठीक है, क्योंकि हमने बैकग्राउंड अभी वाइट लेना। So we can change the background any time. और इतना ही ब्लीड अंदाजे से आप कह सकते हैं अंदर से मैंने रखना है, जानबूझ के रखना है ताकि हमारा कंटेंट कट ना जाए। अगर चाहे हम सेफ जोन भी यानी कि एक्चुअल साइज़ में भी अगर हम डिज़ाइन करें तो 0.125 के लिहाज से आपने अपना जो ब्लीड है वो ले लेना है। अब हम स्टार्ट करते हैं अपना कंटेंट यानी कि flyer design. तो सबसे पहले मुझे एक लोगो रिक्वायर्ड होगा, तो लोगो ले आते हैं जी। तो ये आ गया जी लोगो, और इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, फ़िलहाल हम यहाँ पे रख रहे हैं लोगो, ठीक है। सो बेसिकली ये मार्केटिंग कंपनी का flyer है, ठीक है। और यहाँ पर हम अब इसका just two page marketing company का नाम है, तो हमने टू पेज लिखा हुआ है सिर्फ, और एक ये <clears throat> नॉर्मल सा लोगो बना के रखा हुआ है जस्ट फॉर द डेमो। और कंपनी नाम है सेकंड पेज मार्केटिंग। अगर टैगलाइन देनी है मार्केटिंग तो दे सकते हैं, वरना अभी फ़िलहाल हम ऐसे ही रखेंगे, ठीक है। इसके बाद हम जो एक इमेज यूज़ करना चाह रहे हैं एज ए बैकग्राउंड वो भी कर सकते हैं। तो फ़िलहाल हम जो है एक रेक्टेंगल लगाएंगे, यहाँ पर रेक्टेंगल लगा रहे हैं, कंट्रोल टी प्रेस कर रहा हूँ और इसको उठा के कुछ हम स्टाइल दे देते हैं। कंट्रोल का बटन प्रेस करेंगे और इस तरह से पकड़ के हम ये जो है थोड़ा स्टाइल चेंज कर दिया।
ठीक है। अब इस जगह पे मैं कोई बिल्डिंग्स या कोई जो भी हमें मार्केटिंग के रेलिवेंट कोई इमेज मिलता है वो लगाना, मोस्टली मैं बिल्डिंग्स लगाता हूँ, ठीक है, ज़रा कॉर्पोरेट लेवल की बिल्डिंग्स होती हैं जो वो दिखाते हैं। उसके बाद कोई इमेज वगैरह किसी बिजनेसमैन की दिखाना चाहते हैं तो वो भी हम दिखा सकते हैं, या कोई ग्रो के रेलिवेंट, तो एक बिजनेस आप कह सकते हैं कि ग्रो करवाने वाला एलिमेंट हमने इसमें ऐड करना होता है, ठीक है। सो मैं यहाँ पर एक और रेक्टेंगल बना रहा हूँ और इस बार थोड़ा सा कुछ चेंज करेंगे। कंट्रोल टी प्रेस करना है, कंट्रोल का बटन प्रेस करेंगे और इसको नीचे ले आते हैं और इसको एडजस्ट करते हैं यहाँ पर, इसको बैक पे ले जाते हैं। कलर डबल क्लिक करके हम वही जो मेन सेकंड पेज का वो सिलेक्ट करेंगे और इसका जो कलर है, इसका कलर ऐसे ही रहने देते हैं क्योंकि इसके अंदर हमने इमेज क्लिप करनी है, ठीक है। तो इमेज ले आते हैं जी, पिक्साबे से जाके हम एक इमेज लेके आते हैं, Pixabay dot com. Pixabay मैं क्यों यूज़ करता हूँ, क्योंकि इसकी इमेज जो है वो हम कमर्शियली भी यूज़ कर सकते हैं, इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो यहाँ पे हम लिखते हैं बिल्डिंग्स, एंटर प्रेस करते हैं। अब यहाँ पर आपकी कोई कॉर्पोरेट इमेज आ गई बिल्डिंग्स की, जैसे ये है, ये वाली है, तो वो हम यूज़ कर सकते हैं। For example this one is looking good और आई थिंक ये भी सही लग रही है, ये ब्लैक एंड वाइट वाली यूज़ कर लेते हैं। और यहाँ पर हम आ, कोशिश करें मैक्सिमम रेजोल्यूशन वाली करें ताकि जब प्रिंट हो तो अच्छी रेजोल्यूशन आए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर डाउनलोड कर लेता हूँ इमेज को। अब हम Photoshop में चलते हैं, फाइल, और यहाँ से प्लेस एम्बेडेड, और जहाँ पर आपने इमेज डाउनलोड की है वहाँ से हम जाके प्लेस कर लेते हैं, ठीक है। ये इमेज आ गई। अब हम इसको साइज़ बड़ा कर लेते हैं और इस इमेज को रखेंगे यहाँ पे। ये जो ग्राफिक्स हैं इसको उठा के बाहर ले जाएं फ़िलहाल, जो आपने बनाया लोगो का अलग ग्रुप बनाना है। तो हर चीज़ का ग्रुप हम अलग अलग बनाते रहेंगे। जैसे मैंने आपको बताया ये ग्राफिक रिवर के लिए भी है, तो ये चीज़ आपने याद रखनी है। तो अब इस इमेज को हम क्लिप कर देते हैं। सबसे पहले रेक्टेंगल की कॉपी ले लेते हैं, राइट क्लिक करके डुप्लीकेट लेयर और ओके। उसके बाद यहाँ पे इसको यहाँ पे रखेंगे, ठीक है, ऊपर ले जाते हैं। राइट क्लिक करके आर्किटेक्चर इमेज को क्रिएट क्लिपिंग मास्क, ये इसके अंदर चलेगी, इसको हाइड कर लें फिलहाल। तो ये कुछ इमेज ऐसी दिख रही है। अब जो ऊपर वाली लेयर है ना, ये देखें, ये एक लेयर है, इसके अंदर से दूसरी इमेज क्लिप कर दी और ये हमने ऊपर ऊपर हमने एक और रेक्टेंगल रखा हुआ है। तो यहाँ पर अगर ओपेसिटी कम करेंगे तो कुछ ऐसा इफेक्ट आ रहा है। अब इसके साथ अगर हम थोड़ा ब्लेंड मोड चेंज कर दें, फॉर एग्जांपल यहाँ पर देखें मल्टीप्लाई है, इसके अलावा कलर देखें, सही है, तो हमारे पास डिफरेंट इफेक्ट्स हो सकते हैं, जनरेट हो जाते हैं। ये देखें नॉर्मल पर रखें, ओपेसिटी बहुत ज़्यादा कम थी, मैं इसको थोड़ा सा सेवेंटी फाइव पर ला कर रोक रहा हूँ, सही। ये एक ये हमारे पास एक ज़बरदस्त चीज़ बन गई है। लाइक अगर आप इसको और गहरा करना चाहते हैं कलर को तो डबल क्लिक करें शेप के ऊपर और यहाँ पे हम ये कर सकते हैं। वैसे इसको भी अगर हम करें यूज़ कर सकते हैं, तो ओके प्रेस कर दें। तो इधर यहाँ पर हमने अपना मेन जो था इमेज एडजस्ट कर दिया। तो मैं कंट्रोल जेड कर रहा हूँ ठीक है जी। और इसका ब्लेंड मोड में हार्ड लाइट कर दिया फ़िलहाल, ओपेसिटी 75, अब, अब कुछ बेहतर लग रहा है। तो अब हम एक इमेज ऐड करते हैं यहाँ पर, कोई बिजनेसमैन ऐड कर देते हैं, कोई मार्केटिंग का लेवल, कोई बंदा जो है कोई कोट पहन के खड़ा हो, कुछ इस तरह का, ठीक है। तो यहाँ पे एक सर्कल ऐड करें फ़िलहाल, और वो डिसाइड कर लें आपने इस तरफ करना है, इस तरफ करना है। मुझे जो है वो इस तरफ अच्छा लग रहा है तो मैं यहाँ पर ऐड करूँगा। और याद रखिएगा थोड़ी थोड़ी स्पेसिंग साइडों से छोड़ते रहें ताकि वो हमारा सेफ जोन रहे वहाँ पर, ठीक है। तो इस ग्राफिक्स को जो हमने ये लगाए हैं इनको सेलेक्ट कर लें और हम इनको रख सकते हैं ग्राफिक्स नाम, ठीक है, जी एफ एक्स रख लेते हैं जी। और लिप्स वन, ये इसमें हमने अपनी मेन इमेज रखनी है, ठीक है। उससे पहले हम क्या करते हैं, इमेज ले आते हैं कोई। सो पिक्साबे पे दोबारा आते हैं, यहाँ पे लिखते हैं बिजनेसमैन। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इमेजेस हैं और I think I should go with this one और दिस वन, ठीक है, क्योंकि ये थोड़ा ब्रीफ कर रहा है और ग्राफ्स वगैरह लग रहे हैं तो वो मार्केटिंग वाला बंदा लग रहा है ना, तो इसको हम यूज़ कर लेते हैं। अब Photoshop में आ गए हैं जी और प्लेस एम्बेडेड, और यहाँ पर जो इमेज हमने डाउनलोड की है उसको यहाँ पर सेट कर देते हैं। राइट क्लिक करके इसको पहले इसको कंट्रोल टी प्रेस करें या इसको फ्लिप करते हैं, इस बंदे को इस तरफ लेके आते हैं। तो एडिट के मेन्यू में जाएं, ट्रांसफॉर्म और यहाँ से फ्लिप हॉरिजॉन्टल, ठीक है, और राइट क्लिक करके इसको क्रिएट क्लिपिंग मास्क कर देते हैं। ये ठीक है, कुछ बेहतर है, ठीक है। लें जी, साइज़ वगैरह एडजस्ट कर लें उस लिहाज से। इसको थोड़ा सा छोटा करते हैं जी सर्कल को, और यहाँ पर इमेज भी उस लिहाज से हम फिर छोटी कर लेंगे, ये देखें, ठीक है जी। अब इसका बॉर्डर लगाते हैं और बॉर्डर के लिए हम एलिप्स टूल सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर राइट क्लिक करके ब्लेंडिंग ऑप्शन में चलते हैं। ब्लेंडिंग ऑप्शन में जाने के बाद स्ट्रोक ऑन करते हैं, ठीक है। स्ट्रोक ऑन करने के बाद अब जो कलर आपने मैच करवाना है साथ वो कर लें। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम इसका ऑपोजिट लेते हैं, ब्लू का ऑपोजिट आएगा जी और रेड आई थिंक, ठीक है, तो रेड या ऑरेंज मिक्स कर लेते हैं। यहाँ से साइज़ बढ़ा दिए देखें और आउटसाइड कर दें साइज़। आई थिंक ये किलर कॉम्बिनेशन लग रहा है, तो थोड़ा सा ये ये ठीक है। सो ये दो कॉम्बिनेशन जो है कंट्रास्ट एक बन गया बड़ा ज़बरदस्त किस्म का। अब यहाँ पर हम अपना मेन टाइटल दे सकते हैं, क्रिएटिव मार्केट एजेंसी या जो भी आपने वहाँ पर देना है, ठीक है, टाइटल वगैरह। तो यहाँ पर हम मेन टाइटल देते हैं।
और कंट्रोल टी प्रेस करके साइज़ बड़ा कर लेते हैं। ये ले जी क्रिएटिव मार्केटिंग एजेंसी, ठीक है जी, क्रिएटिव मार्केटिंग कंपनी भी लिख सकते हैं, जो भी आपने लिखना है। और यहाँ पर मैं जो फॉन्ट सेलेक्ट करने जा रहा हूँ वो है पॉपिंस। याद रखिएगा हमेशा फ्री फॉन्ट यूज़ करना है आपने, और जिसके लाइक इजीली आप यूज़ कर सकते हैं, जो फ्री में अवेलेबल भी हो, ठीक है, कोई कॉपीराइट्स का इशू ना बने। तो इसकी स्पेसिंग कम करेंगे यहाँ से क्रिएटिव मार्केट एजेंसी का। तो यहाँ पर अगर आपने आ, मुझे लगता है स्ट्रोक बहुत बड़ा है तो स्ट्रोक थोड़ा कम कर लेते हैं, 50 की बजाय हम करते हैं जी यहाँ पर 35 और ओके प्रेस करते हैं। ये देखिए इमेज भी बड़ा लग रहा है, कंट्रोल टी, ठीक है, ellipse plus image, control T press की है और आई थिंक ये यहाँ पर बैठ गया सही। This one is looking good. और इसके अलावा कोई और एब्स्ट्रैक्ट एलिमेंट्स वगैरह ऐड करें, जैसे ये एक हमने पीछे ऐड की थी रेक्टेंगल, और इस तरह हम यहाँ पर भी कोई लाइन वगैरह ऐड कर सकते हैं। इफ़ ये आपकी चॉइस है, मैं रिकमेंड नहीं करता। या अगर कोई डिफरेंट चीज़ें ऐड करेंगे, जितना क्रिएटिव होगा डिज़ाइन उतनी जल्दी अप्रूव हो जाएगा आपका। आपने पेन टूल सेलेक्ट करना और यहाँ से शेप कर लेनी है, क्लिक करेंगे ऐसे और ये एक शेप बना लेंगे, ठीक है। डायरेक्ट सिलेक्शन टूल से हम इसको थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देते हैं साइज़ को, डबल क्लिक करके ऑरेंज कलर पिक कर लेते हैं और ये थिंक आई थिंक ये सही लग रहा है, ठीक है। इसको आप हाइड भी करवा सकते हैं अगर हम इस शेप के नीचे ले जाएं कुछ ऐसे, लेकिन ऊपर सही लग रहा था, ठीक है। ले जी, नीचे हम अब इस कंपनी के बारे में बताते हैं, बिजनेस डिटेल्स या जो भी सर्विसेज वो देते हैं उस बारे में हम यहाँ पर ऐड करेंगे, ठीक है, डिटेल्स वगैरह। ओके, ये था जी end of part one for flyer, क्योंकि वीडियो लेंथ ही काफ़ी होने वाली है, ऑलमोस्ट फोर्टी मिनट्स की वीडियो होगी ये वाली। तो ये Part 1 था और Part 2 के लिए आप लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहाँ पे जाके चेक करें, लेकिन उससे पहले सब्सक्राइब कर लें लाजमी। एंड मिलते हैं फिर सेकंड पार्ट में।